अयोध्या में जबकि 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा है, अभी एक ही दिन रह गया है, और उसके कुछ दिन पहले एक कुछ वीडियो हमने मैंने देखा था और कुछ लोगों ने वहाँ पे विघ्न डालने की कोशिश की थी। कुछ शायद कांग्रेस के वर्कर ने ही विघ्न डालने की कोशिश की थी। काफ़ी वीडियो वगैरह आए थे। उस पर उसका संज्ञान लेते हुए हमारे मुख्यमंत्री योगी जी ने उस पर कड़ा जवाब भी दिया था। तो मूर्ख हों, ये आप राम जी जो कि खुद ही उनको आमंत्रित किया जाता था कि भाई हमारे पूजा हो रही है, हमारे यहाँ यज्ञ हो रहा है, आप आइए और हमें सेव कीजिए, हमें बचाइए दैत्यों से, हमारी पूजा में विघ्न डाल रहे हैं। तो राम जी धनुष जी उठा, धनुष उठाते थे और चल देते थे। तो काफ़ी मुनियों को उन्होंने उनको रक्षा प्रदान की, उनका पूजा पाठ बहुत समुचित विधि से कराया। और जब उन्हीं का पूजा पाठ हो रहा है, उन्हीं की वापसी की तैयारी हो रही है, तो ये कौन से मूर्ख हैं, कौन से कांग्रेसी हैं या कौन से वर्कर हैं जो कि आके अब विघ्न डाल रहे हो? आप ये सोच लो कि आप फिर दानवों की कैटेगरी में आ रहे हो। आपको हिंदुस्तान की जनता दानव समझेगी, है ना, कि आप देवता तुल्य आदमी जो कि modiji और उनके सारे वर्कर लगे हुए हैं, आप उनके यज्ञ में विघ्न डाल रहे हो। तो ये आप ना अपनी ज़बान से बोल के विघ्न डालिए कि हम नहीं जानते हैं और कौन सी पूजा हो रही है और कौन सा पाठ हो रहा है और कौन सा राम मंदिर बन रहा है, ना अपनी किसी करतूत से विघ्न डलवाइए। ये आप लोगों के लिए बहुत नष्टकारी होगा।